Hello guys and welcome back to Studyaddalegal. ये labourlaw का पहला वीडियो है जिसमें हम लोग industrial dispute act 1947 का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल और इसके पावर एंड फंक्शन को डिस्कस करेंगे। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। सबसे पहले हम लोग industrial dispute act tribunal को डिस्कस करने से पहले हम लोग industrial dispute act 1947 को थोड़ा सा उसका ऑब्जेक्टिव और इंट्रोडक्शन को डिस्कस कर लेते हैं। चलिए तो हम लोग इसका इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि industrial dispute act 1947 जो है वो सारे labourlaws, ठीक है, जो भी भारत में, भारत भूमि में, इंडियन मेनलैंड में कोई भी एम्प्लॉयड वर्कर कोई कार्यरत है, कार्य कर रहा है और उसको किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है इंडस्ट्री से रिलेटेड, तो वो किसके थ्रू गवर्न होगा? industrial dispute act 1947 के थ्रू गवर्न होगा। industrial dispute act 1947 1 अप्रैल 1947 को इन्फोर्स हुआ। और जैसा कि हम लोग जानते हैं जो भी कैपिटलिस्ट होते हैं और एम्प्लॉयर होते हैं, वर्कर होते हैं किसी कंपनी में, किसी इंडस्ट्री में, उन लोग का हमेशा ओपिनियन सेम हो ऐसा जरूरी नहीं है। सब टाइम क्या होता है कि ओपिनियन जो है वेरी करता है एक दूसरे से, और अगर ओपिनियन वेरी करता है तो जिसके कारण क्या होता है, कंफ्लिक्ट पैदा होता है। तो इस तरह के कंफ्लिक्ट को, इस तरह के अटेंशन जो था वो गवर्नमेंट के नज़र में आया। जब क्या हुआ कि इंडस्ट्रीज में कैपिटलिस्ट, एम्प्लॉयर, वर्कर ये सब के बीच में अगर किसी प्रकार का डिस्प्यूट होता था तो ये सब गवर्नमेंट के नज़र में आया और गवर्नमेंट फिर डिसाइड किया कि एक एक्ट पास किया जाए, एक ऐसा एक्ट पास किया जाए जिसके थ्रू हम लोग क्या करें, एक हार्मोनी पीस मेंटेन करें, हार्मोनल इन्वायरमेंट, एक गुड इन्वायरमेंट क्रिएट कर सके, ताकि क्या हो सके, ताकि लोग जो है ज्यादा से ज्यादा पार्टीज जो है अपने इश्यूज को पीसफुली रिसॉल्व कर सके, पीसफुली मैनर से सॉल्व कर सके। इसके कारण हमारा industrial dispute act 1947 को लाया गया। ठीक है, क्या कहता है, the act was enacted to secure industrial peace and harmony by providing machinery and procedure for the settlement of industrial dispute by negotiation instead of trial and strength through strike and lockouts. मतलब कि ऐसा सिचुएशन जब, अ, लॉकआउट और, अ, स्ट्राइक्स का सिचुएशन में ये क्या करता है, इंडस्ट्री को एक स्ट्रेंथन प्रोवाइड करता है, एक नेगोशिएशन के थ्रू लोगों के डिस्प्यूट को ये रिसॉल्व करने का काम ये कौन करता है, industrial dispute act 1947 करता है। तो ये इसका ब्रीफ एक इंट्रोडक्शन था।
अब नेक्स्ट हम लोग इसके थोड़ा ऑब्जेक्टिव पे ध्यान देते हैं कि what are the objectives of industrial dispute act 1947। तो अगर हम लोग ऑब्जेक्टिव के बात करें तो सबसे पहला ही इसका ऑब्जेक्टिव है कि ये डिस्प्यूट का सेटलमेंट करता है। जो भी इंडस्ट्री में डिस्प्यूट है उसका सेटलमेंट करेगा, ठीक है। वर्कर और एम्प्लॉयर के बीच में, एम्प्लॉयर वर्कर के बीच में, कैपिटलिस्ट के बीच में किसी भी प्रकार का डिस्प्यूट है, ठीक है, उसका सेटलमेंट कौन करेगा? इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट है। ये पहला इसका ऑब्जेक्टिव है, एम है। दूसरा है कि इलीगल नेचर के जो भी स्ट्राइक्स लॉग आउट है इससे प्रिवेंट करेगा। तीसरा, एक गुड रिलेशन क्रिएट करना, एक गुड रिलेशन क्रिएट करना किसके किसके बीच में, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में एक गुड रिलेशन क्रिएट करना, इसका ऑब्जेक्टिव है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 का। और लास्ट, अगर किसी भी वर्कर को हम लोग देखते हैं कि आ, किसी को हम लोग रिटायर कर देते हैं या फिर उसको फायर कर दिया जाता है कंपनी से बिना कोई प्रॉपर नोटिस या बिना वैलिड कॉज बताए हुए, तो ये जो एक्ट है इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट, इस सिनेरियो में क्या करता है, एक प्रिवेंशन का काम करता है, एक सील का काम करता है कि भैया किसी को भी अगर इलीगल रिटायरमेंट या डिसमिसल हुआ है बिना कोई वैलिड कॉज और बिना कोई प्रायर नोटिस के, तो उन लोग को ये सहायता प्रोवाइड करता है, उन लोग के जो भी इलीगल कार्य हुए उस पर ये रोक लगाता है। चलिए, तो हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल। तो हम लोग ट्रिब्यूनल पे बात करते हैं, ठीक है। क्या है ट्रिब्यूनल्स में क्या लिखा हुआ है? The appropriate government by notification in official gazette. Appropriate government एक नोटिफिकेशन लाएगा ऑफिशियल गैजेट के थ्रू और उसमें लिखा हुआ रहेगा, उसमें क्या होगा, एक से अधिक इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का गठन कर सकता है। किसके लिए गठन की करेगा? एडजुडिकेशन ऑफ इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट, जो भी मामला रिलेटेड हो किसमें, second schedule and third schedule of this act, यानी इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के सेकेंड एंड थर्ड शेड्यूल में जो भी मैटर होगा, जिस तरह का स्पेसिफिक मैटर दिया हुआ है उस तरह के डिस्प्यूट को एडजॉर्न करने के लिए, एडजुडिकेशन के लिए इंडस्ट्रियल जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट है वो notification by through official gazette के थ्रू एक या एक से अधिक इंडस्ट्रियल डेवलप ट्रिब्यूनल का गठन कर सकता है। और इस तरह के मामले जो कि सेकेंड और थर्ड शेड्यूल में दिए हुए हैं अंडर दिस एक्ट, इस तरह के मामले को रिसॉल्व करेगा, ठीक है। And industrial tribunals and consist one person only to be appointed by appropriate government. Industrial tribunal में कितने पर्सन होंगे? एक व्यक्ति होगा, ठीक है। और किसके द्वारा अपॉइंट किया जाएगा? अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। दी अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट, अगर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट चाहता है कि हम एक से अधिक व्यक्ति को अपॉइंट करें तो वो दो व्यक्ति को अपॉइंट कर सकता है, लेकिन एक जो दूसरा व्यक्ति अपॉइंट किया है ये सिर्फ एडवाइस करेगा ट्रिब्यूनल को, ठीक है, ना ही एडजुडिकेट करेगा। और ये सेक्शन सेवन है ऑफ इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल एक्ट में दिया गया है। ट्रिब्यूनल के बारे में हम लोग समझ गए कि अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट एक या एक से अधिक ट्रिब्यूनल का गवर्नमेंट कर सकता है by official notification, official gazette लाके, ठीक है। और उस तरह के व्यक्ति जो कि अपॉइंट होगा इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का काम क्या होगा, वो एडजुडिकेशन करेगा इस तरह के मामले जो कि सेकेंड और थर्ड शेड्यूल में दिए हुए हैं अंडर दिस एक्ट, अर्थात इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 में जो भी दिए हुए हैं। इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल में एक व्यक्ति होगा, अगर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट चाहता है तो एक से अधिक व्यक्ति को अपॉइंट कर सकता है, दो व्यक्ति को अपॉइंट कर सकते हैं, लेकिन जो दूसरा व्यक्ति होगा वो सिर्फ advise the tribunal in the proceeding before it, advise करने का एडवाइजरी रोल प्ले करेगा। ये सेक्शन सेवन ए में दिया हुआ है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं नेशनल ट्रिब्यूनल की। नेशनल ट्रिब्यूनल क्या होता है? सेम वही है, यहाँ पे अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट के जगह यहाँ पे होगा central government by notification in official gazette. इस तरह के एक या एक से अधिक नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का गठन कर सकता है उस तरह के मामले को रिसॉल्व करने के लिए जो कि पब्लिक एट लार्ज से रिलेटेड हो, ठीक है, जिसमें ज्यादा से ज्यादा लोग अफेक्ट हो रहे हैं, उस तरह के मामले को इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल जो है, sorry national industrial tribunal resolve करेगा, एडजुडिकेट करेगा। तो नेशनल ट्रिब्यूनल किसके द्वारा अपॉइंट किया जाएगा? तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा बाय एक नोटिफिकेशन लाके और ऑफिशियल गैजेट के थ्रू इसका गठन होगा। नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का एक या एक से अधिक भी नेशनल इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का गठन किया जा सकता है इस तरह के मामले जिसमें पब्लिक एट लार्ज का इंपॉर्टेंट हो, इन्वॉल्व नेशनल इंपॉर्टेंस से रिलेटेड क्वेश्चन अगर अराइज होते हैं तो इस तरह के मामले को ये रिसॉल्व करेगा। A national tribunal shall consist one person to be appointed by central government. और नेशनल गवर्नमेंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट है एक या एक ही व्यक्ति को अपॉइंट करेगा नेशनल ट्रिब्यूनल के लिए। चलिए अब हम लोग आते हैं power and function of industrial tribunal. Power and function क्या है इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल का? सबसे पहला power adjudication of industrial dispute, ठीक है, प्राइमरी फंक्शन यही होगा। हम लोग ऊपर भी पढ़ते आए कि किस लिए अपॉइंट किया जाता है या फॉर्मेशन होता है ट्रिब्यूनल का, कि वो एडजुडिकेट कर सके ऐसा मामला जो इसके बीच में डिस्प्यूट पैदा हुआ जिसके कारण एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच में, तो इस तरह के मामले को एडजुडिकेट करेगा। Determine term and condition of employment. दूसरा, इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल जो है term and condition of the employment को भी डिटरमाइन करता है जिसके कारण किसी भी प्रकार का डिस्प्यूट हो जाए, ठीक है। टर्म एंड कंडीशन प्रिस्क्राइब होते हैं। फॉर एग्जांपल वर्किंग आवर जो है आपका आठ घंटा है, ठीक है, आठ घंटा से ज्यादा हो रहा है तो ये टर्म एंड कंडीशन का वायलेशन है, ठीक है, या फिर कम काम कर रहे हैं, तो इस तरह का कोई भी टर्म एंड कंडीशन जो कि कंपनी इंडस्ट्रीज में फॉलो किया जाता है और उसका अगर वायलेशन होता है तो ट्रिब्यूनल जो है इस तरह के टर्म एंड कंडीशन को डिटरमाइन करती है।
तीसरा, deciding of unfair labour practices. For example, किसी को हम कोयला बेचने के लिए इंडस्ट्रीज में लाए और उससे शराब का तस्करी करवा रहे हैं, तो ये क्या है, एक अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस है। और इस तरह के अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिसेस को डिटरमाइन करने और उस तरह के केसेस को डिसाइड करने का भी पावर किसके पास है, नेशनल ट्रिब्यूनल या ट्रिब्यूनल जो भी है इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल, इसके पास है। चौथा, अवार्ड मेकिंग। ठीक है, अवार्ड मेकिंग मतलब कि हम लोग जिस तरह जजमेंट देते हैं उस प्रकार हम लोग इसमें अवार्ड देते हैं। For example arbitration and conciliation act में भी हम लोग अवार्ड देते हैं, ना कि जजमेंट देते हैं। यहाँ पे भी हम लोग अवार्ड देते हैं। ट्रिब्यूनल क्या करेगा, अवार्ड देगा ऐसा कि फॉर एग्जाम्पल मैटर को the industrial tribunal has power to make award to resolve dispute. This award may covers as various aspect including wages, working hours and other employment condition. इस तरह के मामले अवार्ड में किस तरह से दिए जा सकते हैं, या तो उसको वेजेस दिया जाएगा, या तो अगर उसका सैलरी पेंडिंग है तो सैलरी दिलाया जाएगा, वर्किंग आवर को डिफाइन कर दिया जाएगा कि भैया इतना से इतना समय तक ही काम करने के लिए ये लाइबल है, और वेरियस एस्पेक्ट तो अवार्ड देने का भी पावर ट्रिब्यूनल के पास होता है। नेक्स्ट हम लोग पावर एंड फंक्शन में डिस्कस करें तो implementation of award. For example हम लोग ने अवार्ड दे दिया, ट्रिब्यूनल के द्वारा अवार्ड पास कर दिया गया कि इसको वर्किंग कंडीशन मेंटेन करना, लेकिन अगर उस तरह के अवार्ड का इंप्लीमेंटेशन नहीं हो रहा तो पावर किसके पास है, ट्रिब्यूनल उस पर इंप्लीमेंट भी करवा सकता है। For example tribunal has a power to expose penalty लगा सकता है, पेनाल्टी लगा सकता है अगर जो भी अवार्ड दिया गया है ट्रिब्यूनल के द्वारा और उसको फॉलो नहीं किया जा रहा तो वो पेनाल्टी भी लगा सकता है। चौथा, रिसॉल्विंग ग्रीवांसेस, अगर किसी भी प्रकार का ग्रीवांसेस है तो उससे रिलेटेड भी मामला जो भी है वो इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल के पास जाएगा। Power to summon witness and take evidence, tribunal के पास ये पावर है कि किसी को भी समन भेज सकता है और एविडेंस विटनेस का एग्जामिनेशन कर सकता है, ओथ पे कर सकता है, ठीक है। और कोई भी तरह का अगर डॉक्यूमेंट अगर जो कि जरूरी है डिस्प्यूट से रिलेटेड तो उसका प्रोडक्शन के लिए भी कॉल कर सकता है। आठवां point, decision of dispute. Same tribunal के पास ये भी पावर है कि एविडेंस और आर्ग्यूमेंट सुनने के बाद वो डिसीजन ले सकता है। डिसीजन बाय वो पावर है, tribunal is empowered to make an award specifying the term and condition of the employment और other matters in dispute. Tribunal के पास ये पावर है कि अवार्ड दे सकता है आफ्टर क्या, एविडेंस को लेने के बाद या आर्ग्यूमेंट बोथ पार्टीज का सुनने के बाद, तो उसके पास पावर है, ठीक है। अब एक case law है, इसमें इंपॉर्टेंट case law है, Bangalore water supply and sewage board versus A Rajappa and others, इसका साइटेशन 1978 2 SCC 2013। इस केस में क्या था, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने power of industrial tribunal under industrial dispute act को इंफेसाइज किया था और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था the court held that tribunal has a jurisdiction to decide all questions arising between the parties involving an industrial dispute and decision is binding on the parties. यानी ट्रिब्यूनल के द्वारा जो भी डिसीजन दिया जाएगा वो क्या होगा, बाइंडिंग अपॉन द पार्टीज हो जाएगा। तो ये था इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल से रिलेटेड इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंतर्गत इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल, इसके पावर एंड फंक्शन, जिसमें हम लोग ने इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के थोड़ा सा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन को भी देख लिया और ट्रिब्यूनल के बारे में भी पढ़ा, नेशनल ट्रिब्यूनल के बारे में पढ़ा और साथ में उसके पावर फंक्शन और एक case law इंपॉर्टेंट जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के अंतर्गत जो ट्रिब्यूनल आती है उसके पास जो भी, अ, जजमेंट या अवार्ड पास करेगी वो बाइंडिंग अपॉन द पार्टीज होगा, सीवेज बोर्ड वाले। तो अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और अगर नोट्स चाहिए इसका, जैसा कि आप देख सकते हैं ये पीडीएफ फॉर्म में ही नोट्स है, तो अगर चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में WhatsApp है, लिंक है, आप उस पर मैसेज कर सकते हैं या Instagram पे भी जाके आप डीएम कर सकते हैं। Thank you.